इन और के देवी अहिल्या विश्विद्याले में बीदे सप्ता से कुलपती नहीं होने के कारण हजारों छात्रों का भविश्य अधर में है कुलपती की जल्द नियूकती को लेकर एनसुआई ने इन और में सर पर काली पट्टी बांध कर प्रदर्शन किया इनसुआई की प्रदेश अधिक जावेत खान के नेतरतों में शात्रों ने सर पर काली पट्टी बांध कर हाथ में कुलपती की मांग के पोस्टर लिए मौन रूप से प्रदर्शन पर बैठे रिगल तिराहा सित सांकेतिक धरने के दोरान नसुआई नेता ने कहा कि राज़सरकार ने कुलपती के पद के लिए जो तीन नाम दिये थे उसे एक कुलाधी पती ने रिजेक्ट कर दिया जिस परकार से कुलाधी पती जी जो राज़सरकार द्वारा उन्हें तीन नाम दिये गए थे उसे रिजेक्ट करने के मामले को लेकर यहाँ पर उपस्तित हुई है आपने देखा होगा पिछले कुछ दिनों पहले सीटी के मामले को लेकर कुलपती जी को जिस परकार से हटाया गया था उसके बास से सीटी के छातरों के साथ न्याई नहीं हो सकता था एसा लग रहा था कि राज्य सरकार कोई बड़ा निर्ने ले हम उनसे भी बात कर रहे थे जैसे ही राज्य सरकार ने निर्ने लिया और तीन नामों को गोशित करते हुए उन्होंने कुलपती जी के सामने ये नाम रखे उन्होंने इन नाम को हटा दिया कही न गई कुलाधी पती जी जो है वो राजनीतिकरन इस मामले का कर रहे हैं क्योंकि सीधे रूप से देखा जा सकता है कि CET के जो चात्र है वो चात्र अब प्राइवेट कालेजों में प्रवेस ले रहे हैं तो इससे इसपष्ट होता है कि प्राइवेट कालेजों को ने नूप्त किया जाए। छाद्र संगतन ने कुला अधिपती पर आरोप लगाया है कि वह ये उच्च शिक्षा को पूण रूप से निजी करण करना जा रहे हैं।